मर्कुस रचित सुसमाचार पहला अध्याए परमेश्वर के पुत्र यीशु मसीह के सुसमाचार का आरंब जैसे यशा याह भविश्य द्वक्ता की पुस्तक में लिखा है देख मैं अपने दूद को तेरे आगे भेजता हूँ जो तेरे लिए मार्ग सुधारेगा जंगल में एक पुकारने वाले का शब्द सुनाई दे रहा है प्रभु का मार्ग तयार करो और उसकी सड़कें सीधी करो युहन्ना आया जो जंगल में बप्तिस्मा देता और पापों की क्षमा के लिए मन फिराव के बप्तिस्मा का प्रचार करता था और सारे यहूदिया देश के और यरुशलेम के सब रहने वाले निकल कर उसके पास गए और अपने पापों को मान कर यर्दन नदी में उससे बप्तिस्मा लिया युहन्ना उठ के रोम का वस्त्र पहने और अपनी कमर में चमडे का पटुका बांधे रहता था और टिड्डियां और बन मधु खाया करता था और ये प्रचार करता था मेरे बाद वो आने वाला है जो मुझ से शक्तिमान है मैं इस योके नहीं कि जुक कर उसके जूतों का बंध खोलू मैंने तो तुम्हें पानी से बप्तिस्मा दिया है पर वो तुम्हें पवित्र आत्मा से बप्तिस्मा देगा उन दिनों यीशु ने गलील के नासरत से आकर यर्दन में युहन्ना से बप्तिस्मा लिया और जब वो पानी से निकल कर उपर आया, तो तुरंट उसने आकाश को खुलते, और आत्मा को कभूतर की नाई अपने उपर उतरते देखा, और ये आकाश वानी हुई, तु मेरा प्रिये पुत्र है, तुझसे मैं प्रसंद हूँ। तब आत्मा ने तुरंट उसको जंगल की और भेजा, और जंगल में चालीस दिन तक शैतान ने उसकी परीक्षा की, और वो वन पशुओं के साथ रहा, और स्वर्ग दूत उसकी सेवा करते रहे, युहन्ना के पकड़वाय जाने के बाद, येशु ने गलील में आकर परमेश का राज्य निकट आ गया है, मन फिराओ, और सू समाचार पर विश्वास करो, गलील की जील के किनारे जाते हुए, उसने शमौन और उसके भाई अंद्रियास को जील में जाल डालते देखा, क्योंकि वे मच्छुए थे, और येशु ने उनसे कहा, मेरे पीछे चले आओ, म मैं तुमको मनुश्यों के मच्छुए बनाऊंगा, वे तुरंत जालों को छोड़कर उसके पीछे हो लिए, और कुछ आगे बढ़कर उसने जबदी के पुत्र याकूब और उसके भाई युहन्ना को नाव पर जालों को सुधारते देखा, उसने तुरंत उन्हें बुलाय और वे अपने पिता जबदी को मजदूरों के साथ नाव पर छोड़कर उसके पीछे चले गए, और वे कफरन हूम में आए, और वो तुरंत सब्ध के दिन सभा के घर में जाकर उपदेश करने लगा, लोग उसके उपदेश से चकित हुए, क्योंकि वो उन्हें शास्तियो आत्मा थी, उसने चिला कर कहा, एई एशु नासरी, हमें तुस्से क्या का, या तु अबे नाश करने आया है, मैं तुझे चानता हूँ, तु काउन है, वर्मेश्वर का पावित्रचन येशु ने उसे डाट कर कहा, चुप रह और उसमें से निकल जा, तब अशुध आत्मा उसको मरोड कर, और बड़े शब्द से चिला कर उसमें से निकल गई, इस पर सब लोग आश्चर्य करते हुए, हापस में वाद विवात करने लगे, ये क्या बात है, ये तो कोई नया देश है, वो अधिकार के साथ अशुध आत्माओं को भी आग्या देता है, और वे उसकी आग्या मानती हैं, सो उसका नाम तुरंथ, गलील के आसपास के सारे देश में हर जगह फैल गया, और वो तुरंथ, आराधनालय में से निकल कर, याकूब और युहन्ना के साथ, शम मौन की सास ज्वर से पीडित थी, और उन्होंने तुरंथ उसके विशय में उससे कहा, तब उसने पास जाकर उसका हाथ पकड़कर उसे उठाया, और उसका ज्वर उतर गया, और वो उनकी सेवा टहल करने लगी, संध्या के समय जब सूर्य डूग गया, तो लोग सब बीमा गात्मारों को और उन्हें जिन में दुश्टात्माई थी, उसके पास लाए, और सारा नगर द्वार पर एकठा हुआ, और उसने बहुतों को जो नाना प्रकार की बीमारीयों से दुखी थे, जंगा किया, और बहुत दुश्टात्माऊं को निकाला, और दिया क्योंकि वे उसे पहचानती थी और भोर को दिन निकलने से बहुत पहले वो उठकर निकला और एक जंगली स्थान में गया और वहां प्रार्थना करने लगा तब शमौन और उसके साथ ही उसकी खोज में गए जब वो मिला तो उससे कहा सब लोग तुझे ढून रहे हैं उसने उनसे कहा आओ हम कहीं और आसपास की बस्तियों में जाएं कि मैं वहां भी प्रचार करूँ क्योंकि मैं इसी लिए निकला हूँ सो वो सारे गलील में उनकी सभाओं में जा जाकर प्रचार करता और दुष्ट आत्माओं को निकालता रहा और एक कोड ही ने उसके पास आकर उससे बिनती की और उससे कहा वो यदि तू चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकता है उसने उस पर तरस खाकर हाथ बढ़ाया और उसे च्छू कर कहा मैं चाहता हूँ, तु शुद्ध हो जा और तुरन्थ उसका कोड़ जाता रहा और वो शुद्ध हो गया तब उसने उसे चिता कर तुरन्थ विदा किया और उसे कहा देख किसी से कुछ मत कहना परण तु जाकर अपने आपको याजक को दिखा और अपने शुद होने के विशय में जो कुछ मूसा ने ठहराया है उसे भेंट चड़ा कि उस पर गवाही हो परंतु वो बाहर जाकर इस बात को बहुत प्रचार करने और यहां तक फैलाने लगा कि यीशु फिर खुलम खुला नगर में न जा सका परंतु बाहर जंगली स्थानों में रहा और चहुँ और से लोग उसके पास आते रहे कई दिन के बाद वो फिर कफरन हूम में आया और सुना गया कि वो घर में है फिर इतने लोग इकठे हुए कि द्वार के पास भी जगहें नहीं मिली वो उन्हें वचन सुना रहा था और लोग एक जोले के मारे हुए को चार मनुश्यों से उठवा कर उसके पास ले आए जब वे भीड के कारण उसके निकट न पहुँच सके तो उन्हों ने उस छट को जिसके नीचे वो था खोल दिया और जब उसे उधेड चुके तो उस खाट को जिस पर जोले का मारा हुआ पड़ा था नीचे लटका दिया येश्यों ने उनका विश्वास देखकर उस जोले के मारे हुए से कहा हे पुद्र तेरे बाप ख्षमा हुए तब कई एक शास्त्री जो वहां बैठे थे अपने अपने मन में विचार करने लगे ये मनुश्य क्यों ऐसा कहता है ये तो परमेश्वर की निंदा करता है परमेश्वर को छोड़ और कौन पाप ख्षमा कर सकता है येश्यों ने तुरंत अपनी आत्मा में जान लिया कि वे अपने अपने मन में ऐसा विचार कर रहे हैं और उनसे कहा तुम अपने अपने मन में ये विचार क्यों कर रहे हो सहज क्या है क्या जोले के मारे से ये कहना कि तेरे पाप ख्षमा हुए या ये कहना कि उठ अपनी खाट उठा कर चल फिर परन्तु जिससे तुम जान लो कि मनुष्य के पुत्र को पृत्वी पर पापक्षमा करने का भी अधिकार है उसने उस जोले के मारे हुए से कहा मैं तुझ से कहता हूँ उठ अपनी खाट उठा कर घर चला जा वो उठा और तुरंत खाट उठा कर सब के सामने से निकल कर चला गया इस पर सब चकित हुए और परमेश्वर की बढ़ाई करके कहने लगे हमने अज़ा कभी नहीं देखा वो फिर निकल कर जील के किनारे गया और सारी भीड उसके पास आई और वो उन्हें उपदेश देने लगा जाते हुए उसने हलफई के पुत्र को चुंगी की चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा मेरे पीछे हो ले और वो उठकर उसके पीछे हो लिया जब वो उसके घर में भूजन करने बैठा और बहुत से चुंगी लेने वाले और पापी यिशू और उसके चेलों के साथ भूजन करने बैठे क्योंके वे बहुत थे और उसके पीछे हो लिये थे शास्त्रियों और फरीसियों ने ये देख कर के वो पापियों और चुंगी लेने वालों के साथ भोजन कर रहा है उसके चेलों से कहा यूहना के चेले और फरीसी उपवास करते थे सो उन्होंने आकर उससे कहा यूहना के चेले और फरीसीों के चेले क्यों उपवास रखते परन्तु तेरे चेले उपवास नहीं रखते यीशू ने उनसे कहा जब तक दुलहा बरातियों के साथ रहता है क्या वे उपवास कर सकते हैं सो जब तक दुलहा उनके साथ है, तब तक वे उपवास नहीं कर सकते। परंतु वे दिन आएंगे जब दुलहा उनसे अलग किया जाएगा। उस समय वे उपवास करेंगे। कोरे कपड़े का पैवंद पुराने पहिरावन पर कोई नहीं लगाता। नहीं तो वो पैवंद उसमें से कुछ खीच लेगा। अर्थात नया पुराने से और वो और भी फट जाएगा। नए दाखरस को पुरानी मशकों में कोई नहीं रखता। नहीं तो दाखरस मशकों को फार देगा। और दाखरस और मशकें दोनों नश्ट हो जाएंगी। परन्तु दाख का नया रस नई मशकों में भरा जाता है। और ऐसा हुआ कि वो सब्द के दिन खेतों में से होकर जा रहा था। और उसके चेले चलते हुए बाले तोड़ने लगे। तब फरीशियों ने उससे कहा। ये सब के दिन वह काम क्यों करते हैं जो उचित नहीं। उसने उनसे कहा। क्या तुमने कभी नहीं पड़ा कि जब दाउद को आवशकता हुई और जब वो और उसके साथी भूके हुए तब उसने क्या किया था। उसने क्यों कर अवियातार महयाजक के समय परमेश्वर के भवन में जाकर भेंट की रोटियां खाई। जिनका खाना याजकों को छोड़ और किसी को भी उचित नहीं और अपने साथियों को भी दी। और उसने उनसे कहा। सब्ध का दिन मनुष्य के लिए बनाया गया है, नकि मनुष्य सब्ध के दिन के लिए, इसलिए मनुष्य का पुत्र सब्ध के दिन का भी स्वामी है। तीसरा अध्याय और वो आराधनालय में फिर गया वहाँ एक मनुष्य था जिसका हाथ सूख गया था वे उस पर दोश लगाने के लिए उसकी घात में लगे थे कि देखें वो सब्ध के दिन में उसे चंगा करता है अत्वा नहीं उसने सूखे हाथ वाले मनुष्य से कहा बीच में खड़ा हो और उनसे कहा क्या सब्ध के दिन भला करना उचित या बुरा करना प्राण को बचाना या मारना वे चुप रहे और उसने उनके मन की कठोरता से उदास होकर क्रोध से चारों ओर देखा और उस मनुष्य से कहा अपना हाथ बढ़ा उसने बढ़ाया और उसका हाथ अच्छा हो गया तब फरीसी बाहर जाकर तुरंक हेरोधियों के साथ उसके विरोध में सम्मती करने लगे कि उसे किस प्रकार नाश करें और यिशू अपने चेलों के साथ जील की ओर चला गया और गलील से एक बड़ी भीड उसके पीछे हो ली और यहूदिया और यरुशलेम और इदूमिया से यर्दन के पार और सूर और सैदा के आसपास से एक बड़ी भीड ये सुनकर के वो कैसे आश्चरे के काम करता है उसके पास आई और उसने अपने चेलों से कहा भीड के कारण एक छोटी नाव मेरे लिए तयार रहे कि वे मुझे दबा न सके उसने बहतों को चंगा किया था और जितने लोग रोग से क्रसित थे उसे चूने के लिए उस पर गिर पढ़ते थे अशुद्ध आत्माएं भी जब उसे देखती थी तो उसके आगे गिर पढ़ती थी और चिला कर कहती थी तू परमेश्वर का बुत्र है और उसने उन्हें बहुत चिताया कि वे उसे प्रगट ना करें फिर वो पहार पर चढ़ गया और जिन्हें वो चाहता था उन्हें अपने पास बुलाया और वे उसके पास चले आए तब उसने बारह पुरिशों को नियुक्त किया कि वे उसके साथ साथ रहें और वो उन्हें भेजे कि प्रचार करें और दुष्टात्माओं के निकालने का अधिकार रखें और वे ये हैं शमौन जिसका नाम उसने पत्रस रखा और जबदी का पुत्र याकूब और याकूब का भाई यूहन्ना जिनका नाम उसने बू अनर्गिस अर्थात गर्जन के पुत्र रखा और अंद्रियास, फिलिपुस, बर्तुलमई, मत्ती, धोमा और हलफई का पुत्र याकूब और तद्दी और शमौन का नानी और यहूदा, सकरियोती जिसने उसे पकड़वा भी दिया और वो घर में आया और ऐसी भीड इकठी हो गई के वे रोटी भी न खा सके जब उसके कुटुमबियों ने ये सुना, तो उसे पकड़ने के लिए निकले, क्योंकि कहते थे कि उसका चित ठिकाने नहीं है और शास्त्री जो यरुशलेम से आये थे, ये कहते थे उसमें शैतान है और ये भी कि वो दुष्टात्माओं के सरदार की सहायता से दुष्टात्माओं को निकलता है और वो उन्हें पास बुलाकर उनसे दृष्टानतों में कहने लगा शैतान क्यों कर शैतान को निकाल सकता है यदि किसी राज्य में भूट पड़े तो वो राज्य कैसे स्थिर रह सकता है यदि किसी घर में फूट पड़े तो वो घर क्यों कर स्थिर रह सकेगा और यदि शैतान अपना ही विरोधी होकर अपने में फूट डाले तो वो कैसे बना रह सकता है उसका तो अंत ही हो जाता है कोई मनुष्य किसी बलवन्त के घर में घुसकर उसका माल लूट नहीं सकता जब तक की वो पहले उस बलवन्त को न बांध ले और तब उसके घर को लूट लेगा मैं तुमसे सच कहता हूँ मनुष्यों की संतान के सब पाप निंदा जो वे करते हैं ख्षमा की जाएगी परन्तु जो कोई पवित्र आत्मा के विरुद निंदा करे वो कभी भी ख्षमा न किया जाएगा वरन वो अनन्त पाप का अपराधी ठहरता है क्योंकि वे ये कहते थे कि उसमें अशुद्ध आत्मा है और उसकी माता और उसके भाई आए और बाहर खड़े होकर उसे बुलवा भेजा भीर उसके आसपास बैठी थी और उन्होंने उससे कहा देख तेरी माता और तेरे भाई बाहर तुझे ढूंडते हैं उसने उन्हें उत्तर दिया मेरी माता और मेरे भाई कौन है और उन पर जो उसके आसपास बैठे थे द्रिश्ट करके कहा देखो मेरी माता और मेरे भाई ये हैं क्योंकि जो कोई परमेश्वर की इच्छा पर चले वही मेरा भाई और बहिन और माता है चौथा अध्याय वो फिर जील के किनारे उपदेश देने लगा और ऐसी बड़ी भीड उसके पास इकठी हो गई कि वो जील में एक नाव पर चढ़कर बैठ गया और सारी भीड भूमी पर जील के किनारे खड़ी रही वो उन्हें द्रिष्टानतों में बहुत सी बातें सिखाने लगा उसने अपने उपदेश में उनसे कहा सुनो एक बोने वाला बीच बोने के लिए निकला बोते समय कुछ तो मारक के किनारे गिरा और पक्षियों ने आकर उसे चुग लिया कुछ पथरीली भूमी पर गिरा जहां उसको बहुत मिट्टी न मिली गेहरी मिट्टी न मिलने के कारण जल्द उगाया और जब सूर्य निकला तो जल गया और जड न पकड़ने के कारण सूख गया और कुछ तो जाडियों में गिरा और जड़ियों ने बढ़कर उसे दबा लिया और वो फल न लाया परन्तु कुछ अच्छी भूमी पर गिरा वो उगा और बढ़कर फल वन्त हुआ कोई तीस गुणा, कोई साथ गुणा और कोई सौ गुणा फल लाया और उसने कहा जिसके पास सुनने के लिए कान हो वो सुन ले जब वो अकेला रह गया तो उसके साथियों ने उन बारह समेत उससे इन द्रिश्टान्तों के विशय में पूछा उसने उनसे कहा तुमको तो परमेश्वर के राज्य के भेद की समझ दी गई है परंतु बाहर वालों के लिए सब बातें द्रिश्टान्तों में होती है इसलिए कि वे देखते हुए देखें और उन्हें सुझाई न पड़े और सुनते हुए सुने भी और न समझें ऐसा ना हो कि वे फिरें और क्षमा किये जाएं फिर उसने उनसे कहा क्या तुम ये द्रिश्टान्त नहीं समझते तो फिर और सब द्रिश्टान्तों को कैसे समझोगे बोने वाला वचन बोता है जो मारक के किनारे के हैं जहां वचन बोया जाता है ये वे हैं कि जब उन्होंने सुना तो शैतान तुरंट आकर वचन को जो उनमें बोया गया था उठा ले जाता है वैसे ही जो पथरीली भूमी पर बोय जाते हैं ये वे हैं जो वचन को सुनकर तुरंट आनंद से ग्रहन कर लेते हैं परन्तु अपने भीतर जड़ न रखने के कारण वे थोड़े ही दिनों के लिए रहते हैं इसके बाद जब वचन के कारण उन पर कलेश्था उपद्रव होता है वे तुरंट ठोकर खाते हैं और जो छाडियों में बोय गए ये वे हैं जिन्होंने वचन सुना और संसार की चिंता और धन का धोका और और वस्तुओं का लोब उन में समा कर वचन को दबा देता है और वो निश्फल रह जाता है और जो अच्छी भूमी में बोय गए ये वे हैं जो वचन सुनकर ग्रहन करते और फल लाते हैं कोई तीस गुणा कोई साथ गुणा और कोई सौ गुणा और उसने उन से कहा क्या दिये को इसलिए लाते हैं कि पैमाने या खाट के नीचे रखा जाए क्या इसलिए नहीं कि दीवट पर रखा जाए क्योंकि कोई वस्तु छिपी नहीं जो प्रकाश में न लाई जाए और ना कुछ गुपत है जो प्रकट न किया जाए यदि किसी के सुनने के कान हो तो सुन ले फिर उसने उन से कहा चौकस रहो कि क्या सुनते हो जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा और तुमको अधिक दिया जाएगा क्यूंकि जिसके पास है उसको दिया जाएगा परंतु जिसके पास नहीं है उससे वो भी जो उसके पास है ले लिया जाएगा फिर उसने कहा परमेश्वर का राज्य ऐसा है जैसे कोई मनुष्य भूमी पर बीज छीटे और रात को सोए और दिन को जागे और वो बीज ऐसे उगे और बढ़े कि वो न जाने पृत्वी आप से आप फल लाती है पहले अंकुर तब बाल और तब बालों में तयार दाना परन्तु जब दाना पक जाता है तब वो तुरंद हनसिया लगाता है क्योंकि कटनी आ पहुँची है फिर उसने कहा हम परमेश्वर के राज्य की उपमा किस से दे और किस द्रिश्टांत से उसका वरणन करे वो राई के दाने के समान है जब वो भूमी में बोया जाता है तो भूमी के सब बीजों से छोटा होता है परन्तु जब बोया गया तो उग कर सब सागपात से बड़ा हो जाता है और उसकी ऐसी बड़ी डालिया निकलती है कि आकाश के पक्षी उसकी चाया में बसेरा कर सकते है और वो उन्हें इस प्रकार के बहुत द्रिश्टांत दे दे कर उनकी समझ के अनुसार वचन सुनाता था और बिना द्रिश्टांत कहे उनसे कुछ नहीं कहता था परंतु एकांत में वो अपने निजचेलों को सब बातों का अर्थ बताता था उसी दिन जब सांज हुई तो उसने उनसे कहा आओ हम पार चलें और वे भीड को छोड़ कर जैसा वो था वैसा ही उसे नाव पर साथ ले चले और उसके साथ और भी नावे थी तब बड़ी आँधी आई और लहरे नाव पर यहां तक लगी कि वो अब बानी से भरी जाती थी और वो आप पिछले भाग में गद्धी पर सो रहा था तब उन्होंने उसे जगा कर उससे कहा ए गुरू क्या तुझे चिंता नहीं कि हम ना आशुए जाते हैं तब उसने उठकर आँधी को डाटा और पानी से कहा शांत रह थम जा और आँधी थम गई और बड़ा चैन हो गया और उनसे कहा तुम क्यूं डरते हो क्या तुमें अब तक विश्वास नहीं और वे बहुत ही डर गए और आपस में बोले ये कौन है? क्या आँधी और पानी भी उसकी आग्या मानते हैं? पांचमा अध्याए और वे जील के पार गिरा सेनियों के देश में पहुँचे जब वो नाव पर से उत्रा तो तुरंत एक मनुष्य जिसमें अशुध आत्मा थी कबरों से निकल कर उसे मिला वो कबरों में रहा करता था और कोई उसे सांकलों से भी न बांध सकता था वो बार बार बेड़ियों और सांकलों से बांधा गया था पर उसने सांकलों को तोड़ दिया और बेड़ियों के तुकडे तुकडे कर दिये थे और कोई उसे वश में नहीं कर सकता था वो लगातार रात दिन कबरों और पहाडों में चिलाता और अपने को पत्थरों से घायल करता था वो ईशु को दूर ही से देख कर तोड़ा और उसे प्रणाम कर उचे शब्द से चिला कर बोला क्योंकि उसने उससे कहा था उसने उससे पूछा तेरा क्या नाम है उसने उससे कहा और उसने उससे बहुत बिनती की हमें इस देश से बाहर ना भेज वहाँ पहाड पर सुरों का एक बड़ा जुम्ड चर रहा था और उन्होंने उससे बिनती कर कहा हमें उन सुरों में बेज़ते कि हम उनके बीतर जाए सो उसने उन्हें आग्या दी और अशुद्ध आत्मा निकल कर सुरों के बीतर पैठ गई और जुन्ड जो कोई दो हजार का था कडाडे पर से छपट कर छील में जा पड़ा और दूब मरा और उनके चरवाहों ने भाग कर नगर और गामों में समाचार सुनाया और जो हुआ था लोग उसे देखने आए और ईशु के पास आकर तो उसको जिसमें दुष्टात्माई थी अर था जिसमें सेना समाई थी कपड़े पहने और सचेत बैठे देखकर दर गए और देखने वालों ने उसका जिसमें दुष्टात्माई थी और सुरों का पूरा हाल उनको कह सुनाया और वे उससे बिनती करके कहने लगे हमारे सिवानों से चला जा जब वो नाव पर चढ़ने लगा तो वो जिसमें पहले दुष्टात्माई थी उससे बिनती करने लगा मुझे अपने साथ रहने दे परन तु उसने उसे आग्या ना दी और उससे कहा अपने घर जाकर अपने लोगों को बता कि तुझ पर दया करके प्रभू ने तेरे लिए कैसे बड़े काम किये हैं वो जाकर दिक्का पुलिस में इस बात का प्रचार करने लगा कि यीशु ने उसके लिए कैसे बड़े काम किये और सब आश्चर्य करते थे जब यीशु फिर नाव पर गया तो एक बड़ी भीड उसके पास इकठी हो गई और वो जील के किनारे था और याईर नाम आराधनाले के सरदारों में से एक आया और उसे देखकर उसके पावों पर गिरा और उसने ये कहकर बहुत बिनती की कि मेरी छोटी बेटी मरने पर है तु आकर उस पर हाथ रख कि वह चंगी होकर जिवित रहे तब वो उसके साथ चला और बड़ी भीड उसके पीछे हो ली यहां तक कि लोग उस पर गिरे पड़ते थे और एक स्त्री जिसको बारह वर्ष से लहू बहने का रोक था और जिसने बहुत वैद्दियों से बड़ा दुख उठाया और अपना सब माल व्याय करने पर भी कुछ लाब न उठाया था परंतु और भी रोगी हो गई थी येशू की चर्चा सुनकर भीड में उसके पीछे से आई और उसके वस्त्र को छूलिया उसने कहा यदि मैं उसके वस्त्र को ही छूलूंगी तो जंगी हो जाऊंगी और तुरंत उसका लहू बहना बंध हो गया और उसने अपनी देह में जान लिया कि वो उस बीमारी से अच्छी हो गई येशू ने तुरंत अपने में जान लिया कि उसमें से सामर्थ निकली है और भीड में पीछे फिर कर पूछा मेरा वस्त्र किसने चुआ उसके चेलों ने उससे कहा तु देखता है कि भीड तुछ पर गिरी बरती है और तु कहता है किसने मुझे चुआ तब उसने उसे देखने के लिए जिसने ये काम किया था चारों और द्रिष्टी की तब वो स्त्री ये जान कर कि उसकी कैसी भलाई हुई है दरती और कांपती हुई आई और उसके पाउं पर गिरकर उससे सब हाल सच सच कह दिया उसने उससे कहा पुत्री तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है कुशल से जा और अपनी इस बिमारी से बची रह वो ये कह ही रहा था के आराधनालय के सरदार के घर से लोगों ने आकर कहा तेरी बेटी तो मर गई अब गुरू को क्यों दुख देता है जो बात वे कह रहे थे उसको ईश्व ने अन सुनी करके आराधनालय के सरदार से कहा मत दर केवल विश्वास रख और उसने पत्रस और याकूब और याकूब के भाई युहना को छोड़ और किसी को अपने साथ आने न दिया और आराधनालय के सरदार के घर में पहुँचकर उसने लोगों को बहुत रोते और चिलाते देखा तब उसने भीतर जाकर उनसे कहा तुम क्यों हला मचाते और रोते हो लड़की मरी नहीं परंतु सो रही है वे उसकी हसी करने लगे परंतु उस सब को निकाल कर लड़की के माता पिता और अपने साथियों को ले वो भीतर गया जहां लड़की पड़ी थी लड़की का हाथ पकड़ कर उससे कहा तलीता कुमी जिसका अर्थ है हे लड़की मैं तुझसे कहता हूँ उठ लड़की तुरंट उठकर चलने फिरने लगी क्योंकि वो बारा वर्ष की थी इस पर लोग बहुत चकित हो गए फिर उसने उन्हें चिता कर आग्या दी कि ये बात कोई जानने न पाए और कहा उसे कुछ खाने को दिया जाए चठा अध्याए वहाँ से निकल कर वो अपने देश में आया और उसके चेले उसके पीछे हो लिये सब्द के दिन वो आराधनालय में उपदेश करने लगा और बहुत लोग सुनकर चकित हुए और कहने लगे इसको ये बाते कहां से आ गई और ये कौन सा ग्यान है जो उसको दिया गया है और कैसे सामर्द के कान उसके हाथों से प्रकट होते हैं क्या ये वही बढ़ाई नहीं जो मरियम का पुत्र और याकूब और योसेस और यहूदा और शमौन का भाई है और क्या उसकी बहने यहां हमारे बीच में नहीं रहती इसलिए उन्हुने उसके विशय में ठोकर खाई येशू ने उनसे कहा भविश्य द्वक्ता अपनी देश और अपने कुटुम और अपने घर को छोड़ और कहीं भी निरादर नहीं होता और वो वहां कोई सामर्थ का काम न कर सका केवल थोड़े बीमारों पर हाथ रखकर उन्हें चंगा किया और उसने उनके अविश्वास पर आश्चर्य किया और चारों ओर के गावों में उपदेश करता फिरा और वो बारहों को अपने पास बुलाकर उन्हें दो-दो करके भेजने लगा और उन्हें अशुद्ध आत्माओं पर अधिकार दिया और उसने उन्हें आग्या दी मार्ग के लिए लाठी छोड़ और कुछ न लो न तो रोटी न जोली न पटुके में पैसे परन्तु जूतियां पहनो और दो-दो कुरते न पहनो और उसने उनसे कहा जहां कहीं तुम किसी घर में उत्रो तो जब तक वहां से विदा न हो तब तक उसी में ठहरे रहो जिस स्थान के लोग तुम्हें ग्रहन न करें और तुम्हारी न सुनें वहां से चलते ही अपने पैरों की धूल जाड़ दालो कि उन पर गवाही हो और उन्होंने जाकर प्रचार किया कि मन फिराएं और बहुत दुष्ट आत्माओं को निकाला और बहुत बीमारों पर तेल मलकर उन्हें चंगा किया और हेरो देश राजा ने उसकी चर्चा सुनी क्योंकि उसका नाम फैल गया था उसने कहा युहन्ना बबतिस्मा देने वाला मरे हुओं में से जी उठा है इसलिए उससे ये सामर्थ के काम प्रकट होते हैं और उने कहा ये एलिया है परन्तु दूसरों ने कहा भविश्य दुक्ता या भविश्य दुक्तों में से किसी एक के समान है हेरो देश ने ये सुनकर कहा क्योंकि हेरो देश ने अपने भाई फिलिपुस की पत्नी हेरो दियास के कारण जिससे उसने ब्याह किया था लोगों को भेज कर युहन्ना को पकड़वा कर बंदी ग्रह में डाल दिया था युहन्ना ने हेरो देश से कहा था अपने भाई की पत्नी को रखना तुझे उचित नहीं इसलिए हेरो दियास उससे बैर रखती थी और ये चाहती थी के उसे मरवा डाले परंतु ऐसा ना हो सका क्योंकि हेरो देश युहन्ना को धर्मी और पवित्र पुरुष जानकर उससे डरता था और उसे बचाय रखता था और उसकी सुनकर बहुत घबराता था पर आनंद से सुनता था और ठीक अवसर पर जब हेरो देश ने अपने जन्म दिन में अपने प्रधानों और सेना पतियों और गलील के बड़े लोगों के लिए जेवनार की उसी हेरो दियास की बेटी भी तर आई और नाच कर हेरो देश को और उसके साथ बैठने वालों को प्रसंद किया तब राजा ने लड़की से कहा तू जो चाहे उससे मैं तुझे दूँगा उससे शपत खाई उसने बाहर जाकर अपनी माता से पूछा मैं क्या मांगूं? वो बोली यूहना बप्तिसमा देने वाले का सिर उत्तुरंत राजा के पास भीतर आई और उससे बिनती की मैं चाहती हूँ कि तू अभी यूहना बप्तिसमा देने वाले का सिर एक थाल में मुझे मंगवा दे तब राजा बहुत उदास हुआ परन तू अपनी शपत के कारण और साथ बैठने वालों के कारण उसे टालना न चाहा और राजा ने तुरंट एक सिपाही को आग्या दे कर भेजा कि उसका सिर काट लाए उसने चेल खाने में जाकर उसका सिर काटा और एक थाल में रखकर लाया और लड़की को दिया और लड़की ने अपनी मा को दिया ये सुनकर उसके चेले आए और उसके शव को उठाकर कब्र में रखा प्रेरितों ने यीशू के पास इकठे होकर जो कुछ उन्होंने किया और सिखाया था सब उसको बता दिया उसने उनसे कहा तुम आप अलग किसी जंगली स्थान में आकर थोड़ा विश्राम करो क्योंकि बहुत लोग आते जाते थे और उन्हें खाने का आवसर भी नहीं मिलता था इसलिए वे नाव पर चढ़कर सुनसान जगह में अलग चले गए और बहुतों ने उन्हें जाते देखकर पहचान लिया और सब नगरों से इकठे होकर वहाँ पैदल दोड़े और उनसे पहले जा पहुँचे उसने निकल कर बड़ी भीड देखी और उन पर तरस खाया क्योंकि वे उन भेडों के समान थे जिनका कोई रखवाला न हो और वो उन्हें बहुत सी बातें सिखाने लगा जब दिन बहुत धल गया तो उसके चेले उसके पास आकर कहने लगे ये सुनसान जगा है और दिन बहुत धल गया है उन्हें विदा कर कि चारों और के गामों और बस्तियों में जाकर अपने लिए कुछ खाने को मोल ले। उसने उन्हें उत्तर दिया। तुम ही उन्हीं खाने को दो। उन्होंने उससे कहा। क्या हम सौ दिनार की रोटिया मोल ले और उन्हें खिलाएं। उसने उन्हें से कहा। जाकर देखो तुम्हारे पास कितनी रोटिया हैं। उन्होंने मालूम करके कहा पांच और दो मचली भी। तब उसने उन्हें आग्या दी कि सब को हरी घास पर पांती पांती से बैठा दो। फिस सौ सौ और पचास पचास करके पांती पांती बैठ गए। और उसने उन पांच रोटियों को और दो मचलीयों को ले स्वर्ग की ओर देखकर धन्यवाद किया। और रोटियां तोड तोड कर चेलों को देता गया। कि वे लोगों को परोसें। और वे दो मचलियां भी उन सब में बाट दी। सब खाकर त्रिप्त हो गए। उन्होंने टुकणों से बारह टोकरियां भरकर उठाई और कुछ मचलियों से भी। जिन्होंने रोटियां खाई वे पांच हजार पुरुष थे। तब उसने तुरंत अपने चेलों को बर्बस नाव पर चढ़ाया कि वे उससे पहले उस पार बैत सैदा को चले जाएं जब तक कि वो लोगों को विदा करे। वो उन्हें विदा करके पहाड पर प्रार्थना करने को गया। जब सांज हुई तो नाव जील के बीच में थी और वो अकेला भूमी पर था। जब उसने देखा कि वे खेते खेते घबरा गए हैं क्योंकि ह अवा उनके विरुध थी तो रात के चौथे पहर के निकट वो जील पर चलते हुए उनके पास आया और उनसे आगे निकल जाना चाहता था। उन्होंने उसे जील पर चलते देखकर समझा कि वो उठे और चिला उठे क्योंकि सब उसे देखकर घबरा गए थे। पर उसने तुरंत उनसे बातें की और कहा धाडस बांदो मैं हूँ डरो मत। तब वो उनके पास नाव पर आया और हवा थम गई और वे बहुत ही आश्चर्य करने लगे क्योंकि वे उन रोटियों के विशय में न समझे थे परंतु उनके मन कठोर हो गए थे और वे पार उतर कर गन् और नाव घाट पर लगाई जब वे नाव पर से उतरे तो लोग तुरंत उसको पहचान कर आसपास के सारे देश में दोड़े और बीमारों को खाटों पर डाल कर जहां जहां समाचार पाया कि वो है वहां वहां लिये फिरे और जहां कहीं वो गावों नगरों या बस्तियो में जाता था तो लोग बीमारों को बाजारों में रखकर उससे बिनती करते थे कि वो उन्हें अपने वस्त्र का आजल ही चूले ने दे और जितने उसे चूते थे सब चंगे हो जाते थे तब फरीसी और कई एक शास्त्री जो यरुशलेम से आये थे उसके पास इकठे हुए उन्हों ने उसके कई एक चेलों को अशुद्ध अर्थात बिना हात धोए रोटी खाते देखा फरीसी और सब यहुदी पुर्नियों की रीति पर चलते और जब तक भली भाती हाथ नहीं धोते तब तक नहीं खाते थे वे बाजार से आकर जब तक सनान नहीं कर लेते तब तक नहीं खाते थे बहुत सी और बातें थी जो उनके पास मानने के लिए पहुचाई गई थी जैसे कटोरों और लोटों और तांबे के बरतनों को धुना मांजना उन फरीसियों और शास्त्रियों ने उससे पूछा तेरे चेले क्यों पुर्मियों की रीतों पर नहीं चलते और बिना हाथ धोई रोटी खाते हैं उसने उनसे कहा यशाया ने तुम कपटियों के विशय में बहुत ठीक भविश्यद्वानी की जैसा लिखा है ये लोग होटों से तो मेरा आदर करते हैं पर उनका मन मुझसे दूर रहता है ये व्यर्थ मेरी उपासना करते हैं मनुष्यों की आज्याओं को धर्मो पदेश करके सिखाते हैं तुम परमेश्वर की आग्या को टाल कर मनुश्यों की रीतियों को मानते हो। और उसने उनसे कहा, तुम अपनी रीतियों को मानने के लिए परमेश्वर की आग्या कैसी अच्छी तरह टाल देते हो। मूसा ने कहा है कि अपने पिता और अपनी माता का आदर कर और जो कोई पिता वा माता को बुरा कहे वो अवश्य मार डाला जाए परन्तु तुम कहते हो कि यदि कोई अपने पिता वा माता से कहे कि जो कुछ तुझे मुझ से लाब पहुँच सकता था वो कुर्बान अर्थात संकल्प हो चुका तो तुम उसको उसके पिता या उसकी माता की कुछ सेवा करने नहीं देते इस प्रकार तुम अपनी रीतियों से जिने तुमने ठहराया है परमेशवर का वचन टाल देते हो और ऐसे ऐसे बहुत से काम करते हो उसने लोगों को अपने पास बुला कर उनसे कहा तुम सब मेरी सुनो और समझो ऐसी तो कोई वस्तु नहीं जो मनुष्य में बाहर से समा कर अशुद्ध करे परंतु जो वस्तु में मनुष्य के भीतर से निकलती हैं वे ही उसे अशुद्ध करती हैं यदि किसी के सुनने के कान हो तो सुन ले जब वो भीड के पास से घर में गया तो उसके चेलों ने इस द्रिश्टांत के विशय में उससे पूछा उसने उनसे कहा क्या तुम भी ऐसे न समझ हो क्या तुम नहीं समझते कि जो वस्तू बाहर से मनुष्य के भीतर जाती है वो उसे अशुद्ध नहीं कर सकती क्योंकि वो उसके मन में नहीं परंतु पेट में जाती है और संडास में निकल जाती है ये कहकर उसने सब भोजन वस्तूओं को शुद्ध ठहराया फिर उसने कहा जो मनुष्य के भीतर से निकलता है वही मनुष्य को अशुद्ध करता है क्योंकि भीतर से अर्थात मनुष्य के मन से बुरी चिंता, व्यभिचार, चोरी, हत्या, परस्त्री गमन, लोब, दुष्टता, छल, लुच्पन, कुद्रिष्टी, निंदा, अभिमान और मुर्खता निकलती है ये सब बुरी बातें भीतर ही से निकलती है और मनुष्य को अशुद्ध करती है फिर वो वहां से उठकर सूर और सैदा के देशों में आया और एक घर में गया और चाहता था के कोई ना जाने परंत वो छिप ना सका और तुरंत एक स्त्री जिसकी छोटी बेटी में अशुद्ध आत्मा थी उसकी चर्चा सुनकर आई और उसके पामों पर गिरी ये युनानी और सूरुफिनी जाती की थी और उसने उससे बिनती की मेरी बेटी में से दुष्ट आत्मा निकाल दे उसने उससे कहा पहले लड़कों को त्रिप्त होने दे क्योंकि लड़कों की रोटी लेकर कुट्टों के आगे डालना उचित नहीं है उसने उसको उत्तर दिया सच है प्रभू तो भी कुत्ते भी तो मेज के नीचे बालकों की रोटी का चूर चार खा लेते हैं उसने उससे कहा इस बात के कारण चली जा दुष्टात्मा तेरी बेटी में से निकल गई है और उसने अपने घर आकर देखा कि लड़की खाट पर पड़ी है और दुष्टात्मा निकल गई है फिर वो सूर और सैदा के देशों से निकल कर दिक पुलिस देश से होता हुआ गलील की जील पर पहुँचा और लोगों ने एक बहरे को जो हकला भी था उसके पास लाकर उससे बिनती की कि अपना हाथ उस पर रखे तब वो उसको भीड से अलग ले गया और अपनी उंगलियां उसके कानों में डाली और थूक कर उसकी जीब को चुआ और स्वर्ग की ओर देखकर आह भरी और उससे कहा इपफता अर्थात खुल जा और उसके कान खुल गए और उसकी जीब की गांट भी खुल गई और वो साफ साफ बोलने लगा तब उसने उन्हें चिताया कि किसी पने कहना परंद जितना उसने उन्हें चिताया उतना ही वे और प्रचार करने लगे और वे बहुत ही आश्चर्य में होकर कहने लगे उसने जो कुछ किया, सब अच्छा किया है वे बहरों को सुनने की और गुंगु को बोलने की शक्ती देता है आठवा अध्याय उन दिनों में जब फेर बड़ी भीड इकठी हुई और उनके पास कुछ खाने को न था तो उसने अपने चेलों को पास बुला कर उनसे कहा मुझे इस भीड पर तरह साता है क्योंकि ये तीन दिन से बराबर मेरे साथ है और उनके पास कुछ भी खाने को नहीं यदि मैं उन्हें भूका घर भेज़ दू तो मार्ग में ठक कर रह जाएंगी क्योंकि इन में से कोई कोई दूर से आए है उसके चेलों ने उसको उत्तर दिया यहाँ जंगल में इतनी रोटी कोई कहां से लाए कि ये त्रिप्त हों उसने उनसे पूछा तुम्हारे पास कितनी रोटियां हैं? उन्होंने कहा साथ तब उसने लोगों को भूमी पर बैठने की आग्या दी और वे साथ रोटियां ली और धन्यवाद करके तोड़ी और अपने चेलों को देता गया कि उनके आगे रखें और उन्होंने लोगों के आगे परोस दिया उनके पास थोड़ी सी छोटी मचलियां भी थी और उसने धन्यवाद करके उन्हें भी लोगों के आगे रखने की आग्या दी सो वे खा कर तिर्प्त हो गए और शेश टुकडों के साथ टोकरे भरकर उठाए और लोग चार हजार के लगभग थे और उसने उनको विदा किया और वो तुरंट अपने चेलों के साथ नाव पर चढ़ कर दलमनूता देश को चला गया फिर फरीसी निकल कर उससे वाद विवाद करने लगे और उसे जाचने के लिए उससे कोई स्वरगीय चिन्ह मांगा उसने अपनी आत्मा में आह भर कर कहा इस समय के लोग क्यों चिन्न ढूनते हैं मैं तुमसे सच कहता हूँ कि इस समय के लोगों को कोई चिन्न नहीं दिया जाएगा और वो उन्हें छोड़ कर फिर नाव पर चढ़ गया और पार चला गया और वे रोटी लेना भूल गये थे और नाव में उनके पास एक ही रोटी थी और उसने उन्हें चिताया के देखो फरीशियों के खमीर और हेरोदेश के खमीर से चौकस रहो वे आपस में विचार कर कहने लगे हमारे पास तो रोटी नहीं है ये जानकर येशु ने उनसे कहा तुम क्यूं आपस में ये विचार कर रहे हो कि हमारे पास रोटी नहीं क्या अब तक नहीं जानते और नहीं समझते क्या तुम्हारा मन कठोर हो गया है क्या आँखे रखते हुए भी नहीं देखते और कान रखते हुए भी नहीं सुनते और तुम्हें समरण नहीं कि जब मैंने पाँच हजार के लिए पाँच रोटी तोड़ी थी तो तुमने तुकडों की कितनी टोकरियां भरकर उठाई उन्होंने उससे कहा बारा टोकरियां और जब चार के लिए साथ रोटी तोड़ी थी तो तुमने तुकडों के कितने टोकरे भरकर उठाई थे उन्होंने उससे कहा ताथ टोकरियां उसने उनसे कहा क्या तुम अब तक नहीं समझते और वे बैट सैदा में आए और लोग एक अंधे को उसके पास ले आए और उससे बिनती की कि उसको चुए वो उस अंधे का हाथ पकड़ कर उसे गाव के बाहर ले गया और उसकी आँखों में थूक कर उस पर हाथ रखे और उससे पूछा क्या तु कुछ देखता है उसने आँख उठा कर कहा मैं मनुश्यों को देखता हूँ क्योंकि वो मुझे चलते हुए दिखाई देते हैं जैसे पेड तब उसने फिर दोबारा उसकी आँखों पर हाथ रखे और उसने ध्यान से देखा और चंगा हो गया और सब कुछ साफ साफ देखने लगा और उसने ये कहकर उसे घर भेजा के इस गाउं के भीतर पाउं भी न रखना यीशू और उसके चेले कैसरिया फिलिपी के गामों में चले गए और मार्ग में उसने अपने चेलों से पूछा लोग मुझे क्या कहते हैं उसने उनसे पूछा परन्तु तुम मुझे क्या कहते हो पत्रस ने उसको उत्तर दिया तू मसी है तब उसने उन्हें चिता कर कहा मेरे विशय में ये किसी से न कहना और वो उन्हें सिखाने लगा कि मनुष्य के लिए अवश्य है कि वो बहुत दुख उठाए और पुर्निये और महायाजक और शास्त्री उसे तुछ समझ कर मार डाले और वो तीन दिन के बाद जी उठे उसने ये बात उनसे साफ साफ कहती इस पर पत्रस उसे अलग ले जाकर जड़कने लगा परंतु उसने फिर कर और अपने चेलों की ओर देख कर पत्रस को जड़क कर कहा हे शेतान मेरे सामने से दूर हो क्योंकि तू परमेश्वर की बातों पर नहीं परन्तु मनुष्यों की बातों पर मन लगाता है उसने भीड को अपने चेलों समेत पास बुला कर उनसे कहा जो कोई मेरे पीछे आना चाहे वो अपने आपे से इंकार करे और अपना कुरूस उठा कर मेरे पीछे हो ले क्योंकि जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे वो उसे खोएगा पर जो कोई मेरे और सूसमाचार के लिए अपना प्राण खोएगा वो उसे बचाएगा यदि मनुष्य सारे जगत को प्राप्त करे और अपने प्राण की हानी उठाए तो उसे क्या लाब होगा और मनुष्य अपने प्राण के बदले क्या देगा जो कोई इस व्यभिचारी और पापी जाती के बीच मुझसे और मेरी बातों से लज जाएगा मनुष्य का पुत्र भी जब वो पवित्र दूतों के साथ अपने पिता की महिमा सहित आएगा तब उससे लज जाएगा और उसने उनसे कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो यहां खड़े हैं उनमें से कोई कोई ऐसे हैं कि जब तक परमेश्वर के राज्य को सामर्थ सहित आया हुआ न देख लें तब तक मृत्यू का स्वाद कदापी न चकहेंगे छै दिन के बाद यीशु ने पत्रस याकूब और युहन्ना को साथ लिया और उन्हें एकांत में किसी उंचे पहाड पर ले गया और उनके सामने उसका रूप बदल गया और उसका वस्त्र ऐसा चमकने लगा और यहां तक अति उजवल हुआ कि प्रत्वी पर कोई भी धोबी वैसा उजवल नहीं कर सकता और उन्हें मूसा के साथ एलिया दिखाई दिया और वे यीशु के साथ बातें करते थे इस पर पत्रस ने यीशु से कहा हे रब्बे हमारा यहां रहना अच्छा है इसलिए हम तीन मंडब बनाएं एक तेरे लिए एक मूसा के लिए और एक एलिया के लिए क्योंकि वो नहीं जानता था कि क्या कहे क्योंकि वे बहुत डर गए थे तब एक बादल ने उन्हें च्छा लिया और उस बादल में से ये शब्द निकला ये मेरा प्रियपुत्र है उसकी सुनो तब उन्होंने एका एक चारों ओर द्रिष्टी की और यीशु को छोड़ अपने साथ और किसी को न पाया पहार से उतरते हुए उसने उन्हें आग्या दी जब तक मनुष्य का पुत्र मरे हुओ में से जी न उठे तब तक जो कुछ तुमने देखा है वो किसी से न कहना उन्होंने इस बात को स्मरण रखा और आपस में वाद विवाद करने लगे मरे हुओ में से जी उठने का क्या आर्थ है और उन्होंने उससे पूछा शास्त्री क्यों कहते हैं कि एलिया का पहले आना वश्य है उसने उत्तर दिया एलिया सचमुच पहले आकर सब कुछ सुधारेगा परन्तु मनुष्य के पुत्र के विशे में ये क्यूं लिखा है कि वो बहुत दुख उठाएगा और तुछ गिना जाएगा परन्तु मैं तुमसे कहता हूँ एलिया तो आ चुका और जैसा उसके विशे में लिखा है उन्होंने जो कुछ चाहा उसके साथ किया और जब वो चेलों के पास आया तो देखा कि उनके चारों और बड़ी भीड लगी है और शास्त्री उनके साथ विवाद कर रहे हैं उसे देखते ही सब बहुत ही आश्चर्य करने लगे और उसकी और दौड कर उसे नमस्कार किया उसने उनसे पूछा तुम इनसे क्या विवाद कर रहे हो भीड में से एक ने उत्तर दिया ए गुरू मैं अपने पुत्र को जिसमें गूंगी आत्मा समाई है तेरे पास लाया था जहां कहीं वो उसे पकरती है वहीं पटक देती और वो मुह में फेन भरला था और दात पीसता और सूखता जाता है मैंने तेरे चिलों से कहा कि वो उसे निकाल दे परंद वो निकाल न सके ये सुनकर उसने उत्तर में उनसे कहा हे अविश्वासी लोगो मैं कब तक तुमारे साथ रहूंगा और कब तक तुमारी सहूंगा उसे मेरे पास लाओ तब वे उसे उसके पास ले आए और जब उसने उसे देखा तो उस आत्मा ने तुरंट उसे मरोड़ा और वो भूमी पर गिरा और मुह से फेइन बहाते हुए लोटने लगा उसने उसके पिता से पूछा इसकी ये दशा कब से है? तो हम पर तरस खाकर हमारा उपकार कर ये शुने उससे कहा यदि तू कर सकता है ये क्या बात है? विश्वास करने वाले के लिए सब कुछ हो सकता है बालक के पिता ने तुरंट गिर गिरा कर कहा हे प्रफू मैं विश्वास करता हूँ मेरे विश्वास का उपाएकर जब ये शुने देखा कि लोग दोड़ कर भीड लगा रहे हैं तो उसने अशुद्ध आत्मा को ये कहका डाटा हे गूंगी और बहरी आत्मा मैं तुझे अग्या देता हूँ उसमें से निकला और उसमें फिर कभी प्रवेश्च न कर तब वो चिला कर और उसे बहुत मरोर कर निकलाई और बालक मरा हुआ सा हुगया यहां तक के बहुत लोग कहने लगे के वो मर गया परन्त ये शुव ने उसका हाथ पकर कर उसे उठाया और वो खड़ा हो गया जब वो घर में आया तो उसके चेलों ने एकांत में उससे पूछा हम उसे क्यों न निकाल सके उसने उनसे कहा ये जाती बिना प्रार्थना किसी और उपाय से नहीं निकल सकती फिर वे वहां से चले और गलील में होकर जा रहे थे और वो नहीं चाहता था कि कोई जाने क्योंकि वो अपने चेलों को उपदेश देता और उनसे कहता था कि मनुष्य का पुत्र मनुष्यों के हाथ में पकड़वाया जाएगा और वे उसे मार डालेंगे और वो मरने के तीन दिन बाद जी उठेगा पर ये बात उनकी समझ में नहीं आई और वे उसे पूछने से डरते थे फिर वे कफरन हूम में आए और घर में आकर उसने उनसे पूछा रास्ते में तुम किस बात पर विवाद करते थे? वे चुप रहे क्योंकि मार्ग में उन्होंने आपस में ये वाद विवाद किया था कि उनमें बड़ा कौन है तब उसने बैठ कर बारहों को बुलाया और उनसे कहा यदि कोई बड़ा होना चाहे तो सबसे छोटा और सबका सेवक बने और उसने एक बालक को लेकर उनके बीच में खड़ा किया और उसे गोद में लेकर उनसे कहा जो कोई मेरे नाम से ऐसे बालकों में से किसी एक को भी ग्रहन करता है वो मुझे ग्रहन करता है और जो कोई मुझे ग्रहन करता है वो मुझे नहीं वरन मेरे भेजने वाले को ग्रहन करता है तब यूहन्ना ने उससे कहा हे गुरू हमने एक मनिश्य को तेरे नाम से दुष्टात्माओं को निकालते देखा और हम उसे मना करने लगे क्योंकि वो हमारे पीछे नहीं हो लेता था येश्य ने कहा उसको मत मना करो क्योंकि ऐसा कोई नहीं जो मेरे नाम से सामर्थ का काम करे और जल्दी से मुझे बुरा कह सके क्योंकि जो हमारे विरोध में नहीं वो हमारी ओर है जो कोई एक कटोरा पानी तुम्हे इसलिए पिलाए कि तुम मसीह के हो तो मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना प्रतीफल किसी रीती से नखोएगा पर जो कोई छोटों में से जो मुझे पर विश्वास करते हैं किसी को ठोकर खिलाए तो उसके लिए भला ये है कि एक बड़ी चक्की का पाट उसके गले में लटकाया जाए और वो समुद्र में डाल दिया जाए यदि तेरा हाथ तुझे ठोकर खिलाए तो उसे काट डाल तुंडा होकर जीवन में प्रवेश करना तेरे लिए इस से भला है कि दो हाथ रहते हुए नरक के बीच उस आग में डाला जाए जो कभी बुझने की नहीं और यदि तेरा पाउँ तुझे ठोकर खिलाए तो उसे काट डाल, लंगड़ा होकर जीवन में प्रवेश करना, तेरे लिए इससे भला है कि दो पाउं रहते हुए नरक में डाला जाए, और यदि तेरी आँख तुझे ठोकर खिलाए, तो उसे निकाल डाल, काना होकर परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना, तेरे लिए इससे भला है कि दो आख रहते हुए तु नरक में डाला जाए जहां उनका कीड़ा नहीं मरता और आग नहीं बुझती क्योंकि हर एक जन आग से नमकीन किया जाएगा नमक अच्छा है पर यदि नमक की नमकीनी जाती रहे तो उसे किस से स्वादित करोगे अपने में नमक रखो और आपस में मेल मिलाप से रहो दस्वा ध्याए फिर वहां से उठकर यहूदिया के सिवानों में और यर्दन के पार आया और भीड उसके पास फिर इकठी हो गई और वो अपनी रीति के अनुसार उन्हें फिर उपदेश देने लगा तब फरीस्यों ने उसके पास आकर उसकी परीक्षा करने को उससे पूछा, क्या यह उचित है कि पुरुष अपनी पत्नी को त्यागे? उसने उनको उत्तर दिया, मुसा ने तुम्हें क्या आज्या दी है? उन्होंने कहा, मुसा ने त्याग पत्र लिखने और त्यागने की आज्या दी है. येशु ने उनसे कहा, तुम्हारे मन की कठोरता की कारण, उसने तुम्हारे लिए ये आज्या लिखी, पर स्रिष्टी के आरंब से परमेश्वर ने नर और नारी करके उनको बनाया है. इस कारण मनुष्य अपने माता पिता से अलग होकर अपनी पत्नी के साथ रहेगा, और वे दोनों एक तन होंगे, इसलिए अब दो नहीं पर एक तन है, इसलिए जिसे परमेश्वर ने जोड़ा है, उसे मनुष्य अलग न करे. और घर में चेलों ने इसके विशय में उससे फिर पूछा, उसने उनसे कहा, जो कोई अपनी पत्नी को त्याक कर दूसरी से ब्याह करे, तो वो उस पहली के विरोध में विविचार करता है, और यदि पत्नी अपने पती को छोड़ कर दूसरे से ब्याह करे, तो वो विविचार करती है फिर लोग बालकों को उसके पास लाने लगे कि वो उन पर हाथ रखे पर चेलों ने उनको डाटा येशू ने ये देख कृध होकर उनसे कहा बालकों को मेरे पास आने दो और उन्हें मना न करो क्योंकि परमेश्वर का राज्य हैसों ही का है मैं तुमसे सच कहता हूँ जो कोई परमेश्वर के राज्य को बालक की नाई ग्रहन न करे वो उसमें कभी प्रवेश करने न पाएगा और उसने उन्हें गोध में लिया और उन पर हाथ रखकर उन्हें आशिश दी और जब वो निकल कर मार्ग में जाधा था तो एक मनुष्य उसके पास दोड़ता हुआ आया और उसके आगे घुटने टेक कर उससे पूछा हे उत्तम गुरू अनन्त जीवन का अधिकारी होने के लिए मैं क्या करूँ यीश्व ने उससे कहा तू मुझे उत्तम क्यों कहता है कोई उत्तम नहीं केवल एक अर्थात परमेश्वर तू आग्याओं को तो जानता है हत्या न करना व्यविचार न करना चोरी न करना जूटी गवाही न देना चल न करना अपने पिता और अपनी माता का आदर करना उसने उससे कहा ये गुरू इन सब को मैं लड़कपन से मानता आया हूँ ये शू ने उस पर द्रिष्ट की और उसके रदय में प्रेम उमणाया तब उससे कहा तुझ में एक बात की घटी है जा जो कुछ देरा है उसे बेच कर कंगालों को दे और तुझे स्वर्ग में धन मिलेगा और आकर मेरे पीछे हो ले इस बात से उसके चहरे पर उदासी झा गई और वो शोक करता हुआ चला गया क्योंकि वो बहुत धनी था येशु ने चारों और देखकर अपने चेलों से कहा धनवानों के लिए परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना कैसा कठिन है चेले उसकी बातों से अचमभित हुए इस पर येशु ने फिर उनसे कहा ये बाल को जो धन पर भरोसा रखते हैं उनके लिए परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना कैसा कठिन है उन्त का सुईल के नाके में से निकल जाना सहज है फिर बहुत ही चकित होकर आपसमें कहने लगे तो फिर किसका उध्धार हो सकता है येशु ने उनकी ओर देख कर कहा मनुश्यों से तो ये नहीं हो सकता परंतु परमेश्वर से हो सकता है क्योंकि परमेश्वर से सब कुछ हो सकता है पत्रस उससे कहने लगा देख, हम तो सब कुछ छोड़कर तेरे पीछे हो लिये है येशु ने कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ ऐसा कोई नहीं जिसने मेरे और सूसमचार के लिए घर या भाईयों या बहिनों या माता या पिता या लड़के वालों या खेतों को छोड़ दिया हो और अब इस समय सो गुणा न पाए घरों और भाईयों और बहिनों और माताओं और लड़के वालों और खेतों को पर उपद्रव के साथ और पर लोक में अनन्त जीवन पर भहुतेरे जो पहिले हैं पिछले होंगे और जो पिछले हैं वे पहिले होंगे और वे यरुशलेम को जाते हुए मार्ग में थे और यिशू उनके आगे आगे जा रहा था और वे अचंभा करने लगे और जो उसके पीछे पीछे चलते थे डरने लगे तब वो फिर उन बारहों को लेकर उनसे वे बातें कहने लगा जो उस पर आने वाली थी उसने कहा और तीन दिन के बाद वो जी उठेगा तब जबती के पुत्र याकूब और युहन्ना ने उसके पास आकर कहा ए गुरू हम चाहते हैं कि जो कुछ हम तुछ से मांगे वही तु हमारे लिए करे उसने उनसे कहा तुम क्या चाहते हो कि मैं तुमारे लिए करूँ उन्हों ने उससे कहा हमें ये दे कि तेरी महिमा में हम में से एक तेरे दाहिने और दूसरा तेरे बाएं बैठे युशू ने उनसे कहा तुम नहीं जानते कि क्या मांगते हो जो कटोरा मैं पीने पर हूँ क्या पी सकते हो और जो बप्तिस्मा मैं लेने पर हूँ, क्या ले सकते हो? उन्हों ने उससे कहा, हमसे हो सकता है? ईशु ने उनसे कहा, जो कटोरा मैं पीने पर हूँ, तुम पियोगे और जो बप्तिस्मा मैं पर लेने पर हूँ, उसे लोगे पर जिनके लिए तैयार किया गया है उन्हें छोड़ और किसी को अपने दहिने और अपने बाएं बिठाना मेरा काम नहीं ये सुनकर दसों याकूब और युहन्ना पर रिसी आने लगे येशू ने उनको पास बुला कर उनसे कहा तुम जानते हो कि जो अन्य जातियों के हाकिम समझे जाते हैं वे उन पर प्रभुता करते हैं और उनमें जो बड़े हैं उन पर अधिकार जताते हैं पर तुम में ऐसा नहीं है वरन जो कोई तुम में बड़ा होना चाहे वो तुम्हारा सेवक बने और जो कोई तुम में प्रधान होना चाहे वो सब का दास बने क्योंकि मनुष्य का पुत्र इसलिए नहीं आया कि उसकी सेवा टहल की जाए पर इसलिए आया कि आप सेवा टहल करे और बहुतों की छुड़ोती के लिए अपना प्राण दे और वे यरीहों में आये और जब वो और उसके चेले और एक बड़ी भीड यरीहों से निकलती थी तो तिमाई का पुत्र बरतिमाई एक अंधा भिखारी सड़क के किनारे बैठा था वो ये सुनकर के यीशु नासरी है पुकार पुकार कर कहने लगा बहतों ने उसे डाटा के चुप रहे पर वो और भी पुकारने लगा तब यीशु ने ठहर कर कहा उसे बुलाओ और लोगों ने उस अंधे को बुला कर उससे कहा वो अपना कपड़ा फेंक कर शीग्र उठा और यीशु के पास आया इस पर यीशु ने उससे कहा तु क्या चाहता है कि मैं तेरे लिए करूँ अंधे ने उससे कहा ए रब्बी ये कि मैं देखने लगू यीशु ने उससे कहा चला जा तेरे विश्वास ने तुझे जंगा कर दिया है वो तुरंत देखने लगा और मार्ग में उसके पीछे हो लिया जब वे यरुशलेम के निकट जैतून पहार पर बैत फगे और बैत नियाह के निकट आए तो उसने अपने चेलों में से दो को ये कहकर भेजा अपने सामने के गाओं में जाओ और उसमें पहुंचते ही एक गधी का बच्चा जिस पर कभी कोई नहीं चड़ा बंधा हुआ तुम्हें मिलेगा उसे खोल लाओ यदि तुमसे कोई पूछे ये क्यूं करते हो तो कहना प्रभु को इसका प्रयोजन है और वो शिक्र उसे यहां भेज देगा उन्होंने जाकर उस बच्चे को बाहर द्वार के पास चौक में बंधा हुआ पाया वे उसे खोलने लगे जो लोग वहां खड़े थे उन्में से कुछ कहने लगे ये क्या करते हो गदही के बच्चे को क्यों खोलते हो उन्होंने जैसा यीशू ने कहा था वैसा ही उनसे कह दिया तब उन्होंने उन्हें जाने दिया और उन्होंने बच्चे को यीशू के पास लाकर उस पर अपने कपड़े डाले और वो उस पर बैठ गया और बहुतों ने अपने कपड़े मार्ग में बिछाए और और उन्हें खेतों में से डालियां काट काट कर फैला दी और जो उसके आगे आगे जाते और पीछे पीछे चले आते थे पुकार पुकार कर कहते जाते थे और वो यरुशलेम पहुँचकर मंदिर में आया और चारों और सब वस्तूं को देखकर बारहूं के साथ बैतनियाह गया क्योंकि सांज हो गई थी दूसरे दिन जब वे बैतनियाह से निकले तो उसको भूख लगी और वो दूर से अंजीर का एक हरा पेर देखकर निकट गया कि क्या जाने उसमें कुछ पाए पर पत्तों को छोड़ कुछ न पाया क्योंकि फल का समय न था इस पर उसने उससे कहा अब से कोई तेरा फल कभी न खाए उसके चेले ये सुन रहे थे फिर वे यरुशलेम में आये और वो मंदिर में गया और वहां जो लें दें कर रहे थे उन्हें बाहर निकालने लगा सराफों के पीड़े और कभूतर के बेचने वालों की चौकियां उलटती और मंदिर में से होकर किसी को बरतन लेकर आने जाने ना दिया और उसने उपदेश करके उनसे कहा क्या ये नहीं लिखा है कि मेरा घर सब जातियों के लिए प्रार्थना का घर कहलाएगा पर तुमने इसे डाकूओं की खोह बना दी है ये सुनकर महायाजक और शास्त्री उसके नाश करने का अवसर ढूंडने लगे परन्तु उससे डरते थे क्योंके सब लोग उसके उपदेश से चकित होते थे और प्रती दिन सांज होते ही वो नगर से बाहर जाया करता था भोर को जब वे उधर से जा रहे थे तो उन्होंने उस अंजीर के पेड को जड़ तक सूखा हुआ देखा पत्रस को वो बात स्मरण आई और उसने उससे कहा हे रब्भी देख ये अंजीर का पेड जिसे तूने श्राब दिया था सूख गया है ये शूने उसको उत्तर दिया परमेश्वर पर विश्वास रखो मैं तुमसे सच कहता हूँ जो कोई इस पहाड से कहे तू उखड़ जा और समुद्र में जापड़ और अपने मन में संदेह न करे वरन प्रतीति करे कि जो कहता है वो हो जाएगा तो उसके लिए वही होगा इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ जो कुछ तुम प्रार्थना करके मांगो तो प्रतीति कर लो कि तुम्हें मिल गया वो तुमारे लिए हो जाएगा और जब कभी तुम खड़े हुए प्रार्थना करते हो और यदी तुम्हारे मन में किसी की ओर से कुछ विरोध हो तो क्षमा करो कि तुम्हारा स्वर्गिय पिता भी तुम्हारे अपराद क्षमा करे और यदी तुम क्षमा न करो तो तुम्हारा पिता भी जो स्वर्ग में है तुम्हारा अपराद क्षमा न करेगा वे फिर यरुशलेम में आए और जब वो मंदिर में टहल रहा था तो महायाजक, शास्त्री और पुर्निये उसके पास आकर पूछने लगे यिशु ने उनसे कहा मैं भी तुमसे एक बात पूछता हूँ, मुझे उत्तर दो तो मैं तुम्हें बताऊंगा कि ये काम किस अधिकार से करता हूँ युहन्ना का पप्तिस्मा क्या स्वर्ग की ओर से था या मनुश्यों की ओर से था, मुझे उत्तर दो तब वे आपस में विवाद करने लगे के यदी हम कहें सुर की ओर से, तो वो हमसे कहेगा फिर तुम ने उसकी प्रतिती क्यों ना की और यदी कहें मनुश्य की ओर से, तो हमें भीड का डर है, क्योंकि वे सब यहन्ना को भाविशिदुगता जानते हैं सो उन्हों ने यीशु को उत्तर दिया, हम नहीं जानते यीशु ने उनसे कहा, मैं भी तुम को नहीं बताता कि ये काम किस अधिकार से करता हूँ बार्मा अध्याय फिर वो द्रिश्टांत में उनसे बातें करने लगा किसी मनुश्य ने ताक की बारी लगाई और उसके चारों ओर बाड़ा बांधा और रस का कुंड खोदा और गुम्मत बनाया और किसानों को उसका ठीका देकर वो पर देश चला गया फल के मौसम में उसने किसानों के पास एक दास को भेजा कि उनसे दाक की बारी के फलों का भाग ले पर उन्होंने उसे पकड़ कर पीटा और छूचे हाथ लोटा दिया उसने एक और दास को उनके पास भेजा और उन्होंने उसका सिर फोड़ डाला और उसका अपमान किया फिर उसने एक और को भेजा और उन्होंने उसे मार डाला तब उसने और बहुतों को भेजा उनमें से उन्होंने कितनों को पीटा और कितनों को मार डाला अब एक ही रह गया था अंत में उसने उसे भी उनके पास ये सोच कर भेजा कि वे उसके पुत्र का आदर करेंगी पर उनकिसानों ने आपस में कहा यही तो वारिस है आओ हम उसे मार डाले तब मिरास हमारी हो जाएगी और उन्होंने उसे पकड़ कर मार डाला और दाक की बारी के बाहर फेंग दिया अब दाक की बारी का स्वामी क्या करेगा? वो आकर उन किसानों को नाश करेगा और दाक की बारी औरों को दे देगा क्या तुमने पवित्र शास्त्र में ये वचन नहीं पड़ा? कि जिस पत्थर को राजमिस्त्रियों ने निकम्मा ठहराया था वही कोने का सिरा हो गया ये प्रभू की ओर से हुआ और हमारी दृष्टी में अदभुत है तब उन्होंने उसे पकरना चाहा क्योंके समझ गए थे कि उसने उनके विरोध में ये दृष्टांत कहा पर वे लोगों से डरे और उसे छोड़ कर चले गए तब उन्होंने उसे बातों में फ़साने के लिए कई एक फरीसियों और हेरोधियों को उसके पास भेजा उन्होंने आकर उससे कहा हे गुरू हम जानते हैं कि तु सच्चा है और किसी की परवा नहीं करता क्योंकि तु मनुश्यों का मुँ देख कर बात नहीं करता परन्तु परमेश्वर का मार सच्चाई से बताता है तो क्या कैसर को कर देना उचित है की नहीं हम दें या न दें उसने उनका कपट जान कर उनसे कहा मुझे क्यूं परखते हो एक दिनार मेरे पास लाओ कि मैं देखूं वे ले आए और उसने उनसे कहा ये मुर्ती और नाम किसका है उन्होंने कहा कैसर का यीशू ने उनसे कहा जो कैसर का है वो कैसर को दू और जो परमेश्वर का है वो परमेश्वर को दो तब वे उस पर बहुत अच्छंभा करने लगे फिर सदूकियों ने भी जो कहते हैं के मरे हुओ का जी उठना है ही नहीं उसके पास आकर उससे पूछा हे गुरू मुसा ने हमारे लिए लिखा है कि यदि किसी का भाई बिना संतान मर जाए और उसकी पत्नी रह जाए तो उसका भाई उसकी पत्नी को ब्याह ले और अपने भाई के लिए वन्शुत्पन करे साथ भाई थे पहला भाई ब्याह करके बिना संतान मर गया दूसरे भाई ने उस इस्तरी को ब्याह लिया और बिना संतान मर गया और वैसे ही तीसरे ने भी और सातों से संतान ना हुई सब के पीछे वो इस तरी भी मर गई सो जी उठने पर वो उन में से किस की पतनी होगी क्योंकि वो सातों की पतनी हो चुकी थी येशु ने उनसे कहा क्या तुम इस कारण से भूल में नहीं पड़े हो कि तुम न तो पवित्र शास्त्र ही को जानते हो और न परमेश्वर की सामर्थ को क्योंकि जब वे मरे हुओं में से जी उठेंगे तो उन में ब्याह शादी न होगी पर स्वर्ग में दूतों की नाई होगे मरे हुओं के जी उठने के विशय में क्या तुमने मूसा की पुस्तत में जाड़ी की कथा में नहीं पड़ा, कि परमेश्वर ने उससे कहा, मैं इबराहिम का परमेश्वर और इसहाक का परमेश्वर और याकूब का परमेश्वर हूँ, परमेश्वर मरे हुँओं का नहीं, वरन जीवतों का परमेश्वर है, सो तुम बड़ी भूल में पड़े हो। और शास्त्रियों में से एक ने आकर उन्हें विवाद करते सुना और ये जानकर कि उसने उन्हें अच्छी रीती से उत्तर दिया उससे पूछा सबसे मुख्य आग्या काउन सी है? यीशु ने उससे उत्तर दिया सब आग्याओं में से ये मुख्य है हे इसराइल सुन प्रभू हमारा परमेश्वर एक ही प्रभू है और तू प्रभू अपने परमेश्वर से अपने सारे प्राण से और अपनी सारी बुद्धी से और अपनी सारी शक्ती से प्रेम रखना और दूसरी ये है कि तू अपने पडोसी से अपने समान प्रेम रखना इससे बड़ी और कोई आज्या नहीं शास्त्री ने उससे कहा ए गुरू बहुत ठीक तुने सच कहा के वो एक ही है और उसे छोड़ और कोई नहीं और उसे सारे मन और सारी बुद्धी और सारे प्राण और सारी शक्ती के साथ प्रेम रखना और पड़ोसी से अपने समान प्रेम रखना सारे होमों और बलिदानों से बढ़ कर है जब यिशु ने देखा के उसने समझ से उत्तर दिया तो उसने कहा तू परमेश्वर के राज्य से दूर नहीं और किसी को फिर उससे कुछ पूछने का साहस न हुआ फिर यिशु ने मंदिर में उपदेश करते हुए ये कहा शास्तरी क्यों कहते हैं कि मसीय दाउद का पुत्र है दाउद ने आप ही पवित्र आत्मा में होकर कहा है प्रभू ने मेरे प्रभू से कहा मेरे दहिने बैट जब तक कि मैं तेरे बैरियों को तेरे पावों की पीड़ी न कर दूँ दाउद तो आप ही उसे प्रभू कहता है फिर वो उसका पुत्र कहां से ठहरा और भीड के लोग उसकी आनंद से सुनते थे उसने अपने उप्देश में उनसे कहा शास्त्रियों से चौकस रहो जो लंबे वस्त्र पहिने हुए फिरना और बाजारों में नमसकार और आराधनालयों में मुख्य मुख्य आसन और जेवनारों में मुख्य मुख्य स्थान भी चाहते हैं वे विद्वाओं के घरों को खा जाते हैं और दिखाने के लिए बड़ी देर तक प्रार्थना करते रहते हैं ये अधिक दंड पाएंगे और वो मंदिर के भंडार के सामने बैठ कर देख रहा था कि लोग मंदिर के भंडार में किस प्रकार पैसे डालते हैं और बहुत धनवानों ने बहुत कुछ डाला इतने में एक कंगाल विध्वा ने आकर दो दमडियां जो एक पैसे के बराबर होती हैं डाली तब उसने अपने चेलों को पास पुला कर उन्से कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ, मंदिर के भंडार में डालने वालों में से, इस कंगाल विद्वा ने सबसे बढ़कर डाला है, क्योंकि सबने अपने धन की बढ़ती में से डाला है, परन्तु इसने अपनी घटी में से जो कुछ उसका था, अर्थात अपनी सारी जीवी का डाल द है, तेरवां अध्याय, जब वो मंदिर से निकल रहा था, तो उसके चेलों में से एक ने उससे कहा, हे गुरू, देख कैसे कैसे पत्थर और कैसे कैसे भवन है, येशु ने उससे कहा, क्या तुम ये बड़े बड़े भवन देखते हो, यहां पत्थर पर पत्थर भी बचाना रहेगा, जुढ़ाया न जाएगा, जब वो जैतून के पहाड़ पर मंदिर के सामने बैठा था, तो पत्रस और याकूब और युहन्ना और अंद्रियास ने अलग जाकर उससे पूछा, हमें बता कि ये बातें कब होंगी, और जब ये सब बातें पूरी होने पर होंगी, उस समय का क्या चिन होगा? ये शू उनसे कहने लगा, चौकस रहो कि कोई तुम्हें न भर्माए, बहुतेरे मेरे नाम से आकर कहेंगे, मैं वही हूँ, और बहुतों को भर्माएंगे, और जब तुम लडाईयां और लडाईयों की चर्चा सुनो, तो न घबराना, क्योंकि इनका होना अवश्य है, प अर कहीं भुईडोल होंगे, ये तो पीडाओं का आरंब ही होगा, परन्तु तुम अपने विशय में चौकस रहो, क्योंकि लोग तुम्हें महासभाओं में सौपेंगे, और तुम पंचायतों में पीते जाओगे, और मेरे कारण हाकिमों और राजाओं के आगे खड़े कि जाओगे कि उनके लिए गवाही हो, पर आवश्य है कि पहले सुसमाचार सब जातियों में प्रचार किया जाए, जब वे तुम्हें ले जाकर सौपें, तो पहले से चिंता न करना कि हम क्या कहेंगे, जो कुछ तुम्हें उसी घड़ी बताया जाए, वही कहना, क्योंकि बो पुत्र खात के लिए सौपेंगे, और लड़के वाले माता पिता के विरोध में उठकर उन्हें मरवा डालेंगे, और मेरे नाम के कारण सब लोग तुमसे बैर करेंगे, पर जो अंत तक धीरज रखेगा, उसी का उद्धार होगा, सो जब तुम उस उजारने वाली गरित वस्तु को, जहां उचित नहीं, वहां खड़ी देखो, पढ़ने वाला समझ ले, तब जो यहूदियों में हो, वे पहाडों पर भाग जाएं, जो कोठे पर हो, वो अपने घर से कुछ लेने को, नीचे न उतरे, और न भीतर जाएं, और जो खेत में हो, वो अपना कपड़ा लेने के लिए पीछे न लोटे, उन दिनों में जो गर्भवती और दूध पिलाती होंगी, और प्रार्थना किया करो, कि यह जाडे में न हो, क्योंकि वे दिन ऐसे कलेश के होंगे, कि सृष्टी के आरंब से, जो परमेश्वर ने स स्रिजी है, अब तक ना तो हुए, और ना फिर कभी होंगे, और यदि प्रभु उन दिनों को न घटाता, तो कोई प्राणी भी न बचता, परन्तु उन चुने हुओं के कारण, जिनको उसने चुना है, उसने उन दिनों को घटाया है, उस समय यदि कोई तुमसे कहे, देखो, वहाँ है, तो प्रतीती न करना, क्योंकि जूटे मसीह और जूटे भविश्चिद वक्ता, उठ खड़े होंगे, और चिन और अद्भुत काम दिखाएंगे, कि यदि हो सके, तो चुने हुओं को भी भर्मा दे, पर तुम चौकस रहो, देखो, मैंने तुम्हे सब बातें पहले ही से कह दी है, उन दिनों में उस कलेश के बाद सूरज अंधेरा हो जाएगा, और चांद प्रकाश न देगा, और आकाश से तारा गण गिरने लगेंगे, और आकाश की शक्तियां हिलाई जाएगी, तब लोग मनुष्य के पुत्र को बड़ी सामर्त और महिमा के साथ बादलों में आते देखेंगे, उस समय वो अपने दूतों को भेज कर पृत्वी की इस छोर से, आकाश की उस छोर तक चारों दिशा से अपने जुने हुए लोगों को इकठे करेगा, अंजीर के पेड़ से ये द्रिश्टांत सीखो, जब उसकी डाली कोमल हो जाती, और पत्ते निकलने लगते हैं, तो तुम जान लेते हो कि ग्रिश्म काल निकट है, इसी रीती से जब तुम इन बातों को होते देखो, तो जान लो कि वो निकट है, वरन द्वार ही पर है, मैं तुम से सच कहता हूँ, जब तक ये सब बातें न हो लेंगी, तब तक ये जाते न रहेंगे, आकाश और प्रिथ्वी डल जाएंगे, परंतु मेरी बातें कभी न डलेंगी, उस दिन या उस घड़ी के विशय में, कोई नहीं जानता, न स्वर्ग के दूत और न पुत्र, परंतु केवल पिता, देखो, जागते और प्रार्थना करते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते, कि वो समय कब आएगा, ये उस मनुष्य की सी दशा है, जो परदेश जाते समय, अपना घर छोड़ जाए, और अपने दासों को अधिकार दे, और हर एक को उसका काम जता दे, और द्वार पाल को जागते रहने की आग्या दे, इसलिए जागते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते, कि घर का स्वामी कब आएगा, सांज को, या आधी रात को, या मुर्ग के बांग देने के समय, या भोर को, ऐसा नहो, कि वो अचानक आकर तुम्हें सोते पाए, जो मैं तुम से कहता हूँ, वही सब से कहता हूँ, जागते रहो, दो दिन के बाद, फसह और अखमीरी रोटी का पर्व होने वाला था। महायाजक और शास्त्री इस बात की खोज में थे के उसे किस प्रकार छल से पकड़ कर मार डालें। परंतु कहते थे के पर्व के दिन नहीं, कहीं ऐसा ना हो, के लोगों में भलवा मचे। जब वो बैत नियाह में शमौन कोड़ी के घर भोजन करने बैठा हुआ था, तब एक स्त्री संग मरमर के पात्र में जटा मासी का बहुमूले शुद्ध इत्र लेकर आई, और पात्र तोड़ कर इत्र को उसके सिर पर उंडेला। कुछ लोग अपने मन में रिसिया कर कहने लगे, इस इत्र को क्यों सत्यानाश किया गया? क्योंकि ये इत्र तो तीन सो दिनार से अधिक मुले में बेच कर कंगालों को बाटा जा सकता था। और वे उसको जटकने लगे यीशु ने कहा उसे छोड़ दो उसे क्यों सताते हो उसने तो मेरे साथ भलाई की है कंगाल तुम्हारे साथ सदा रहते हैं तुम जब चाहो तब उनसे भलाई कर सकते हो पर मैं तुम्हारे साथ सदा न रहूंगा जो कुछ वो कर सकी उसने किया है उसने मेरे गाड़े जाने की तैयारी में पहले से मेरी देह पर इत्र मला है मैं तुम से सच कहता हूँ सारे जगत में जहां कहीं सुसमाचार प्रचार किया जाएगा वहां उसके इस काम की चर्चा भी उसके स्मरण में की जाएगी तब यहूदा इस करियोती जो बारह में से एक था महायाजगों के पास कया कि उसे उनके हाथ पकड़वा दे वे ये सुनकर आनन्दित हुए और उसको रुपए देना स्वीकार किया और वो ये अवसर ढूंदने लगा कि उसे किसी प्रकार पकड़वा दे अखमीरी रोटी के पर्व के पहले दिन जिसमें वे फसह का बलिदान करते थे उसके चेलों ने उससे पूछा तु कहा चाहता है कि हम जाकर तेरे लिए फसह खाने के तयारी करें? उसने अपने चेलों में से दो को ये कहकर भेजा नगर में जाओ और एक मनुष्य जल का घड़ा उठाए हुए तुम्हें मिलेगा उसके पीछे हो लेना वो जिस घर में जाए उस घर के स्वामी से कहना गुरू कहता है मेरी पाहुन शाला जिसमें मैं अपने चेलों के साथ फसह खाऊं कहां है? वो तुम्हें एक सजी सजाई और तयार की हुई बड़ी अटारी दिखा देगा वहां हमारे लिए तयारी करो सो चेले निकल कर नगर में आये और जैसा उसने उनसे कहा था वैसा ही पाया और फसह तैयार किया जब सांज हुई तो वो बारहों के साथ आया और जब वो बैठे भोजन कर रहे थे तो इश्यू ने कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ, तुम में से एक, जो मेरे साथ भोजन कर रहा है, मुझे पकडवाएगा। उन पर उदासी छा गई, और वे एक-एक करके उससे कहने लगे, क्या, वो मैं हूँ? उसने उनसे कहा, वो बारहों में एक है, जो मेरे साथ ठाली में हाथ डालता है, मनुष्य का पुत्र, तो जैसा उसके विशय में लिखा है, जाता ही है, परन्तु उस मनुष्य पर हाए, जिसके द्वारा मनुष्य का पुत्र पकडवाया जाता है, यदि उस मनुष्य का जन्म ही न होता तो उसके लिए भला होता और जब वे खा ही रहे थे तो उसने रोटी ली और आशिश मांग कर तोड़ी और उन्हें दी और कहा लो ये मेरी देह है फिर उसने कटोरा लेकर धन्यवाद किया और उन्हें दिया और उन सबने उसमें से पिया और उसने उनसे कहा ये वाचा का मेरा वो लोहू है जो बहुतों के लिए बहाया जाता है मैं तुमसे सच कहता हूँ दाक का रस उस दिन तक फिर कभी न पियूँँगा जब तक परमेश्वर के राज्य में नया न पियूँँँ फिर वे भजन ग जाकर बाहर चैतून के पहाड पर गए तब ईश्व ने उनसे कहा तुम सब ठोकर खाओगे क्योंकि लिखा है मैं रखवाले को मारूंगा और भेड तितर बितर हो जाएंगी परन्तु मैं अपने जी उठने के बाद तुमसे पहले गलील को जाओंगा पत्रस ने उससे कहा यदि सब ठोकर खाएं तो खाएं पर मैं ठोकर नहीं खाऊंगा येश्व ने उससे कहा मैं तुझसे सच कहता हूँ आज ही इसी रात मुर्गे के दो बार बांग देने से पहले तू तीन बार मुझसे मुकर जाएगा पर उसने और भी जोर दे कर कहा यदि मुझे तेरे मरना भी पड़े तो भी तेरा इंकार कभी न करूंगा इसी प्रकार और सबने भी कहा फिर वे गत समने नाम एक जगह में आए और उसने अपने चेलों से कहा यहां बैठे रहो जब तक मैं प्रार्थना करूं और वो पत्रस और याकूब और युहन्ना को अपने साथ ले ग मेरा मन बहुत उदास है यहां तक कि मैं मरने पर हूँ तुम यहां ठहरो और जागते रहो और वो थोड़ा आगे बढ़ा और भूमी पर गिर कर प्रार्थना करने लगा यदी हो सके तो यह घड़ी मुझे पर सिटल जाए और गहा हे अब्बा हे पिता तुझसे सब कुछ हो सकता है इस कटोरे को मुझे से हटा ले तो भी जैसा मैं चाहता हूँ वैसा नहीं पर जो तू चाहता है वही हो फिर वो आया और उन्हें सोते पाकर पत्रस से कहा ये शमोन तू सो रहा है क्या तू एक घड़ी भी न जाग सका जागते और प्रार्थना करते रहो कि तुम परिक्षा में न पड़ो आत्मा तो तयार है पर शरीर दुर्बल है और वो फिर चला गया और वही बात कहकर प्रार्थना की और फिर आकर उन्हें सोते पाया क्योंकि उनकी आखें नींद से भरी थी और नहीं जानते थे कि उसे क्या उत्तर दें तब तीसरी बार आकर उनसे कहा अब सोते रहो और विश्राम करो बस घड़ी आ पहुँची देखो मनुष्य का पुत्र पापियों के हाथ पकड़वाया जाता है उठो चले देखो मेरा पकड़ने वाला निकटा पहुँचा वो ये कही रहा था के यहूदा जो बारहों में से था अपने साथ महायाजकों और शास्त्रियों और पुर्नियों की ओर से एक बड़ी भीड, तलवारें और लाठियां लिये हुए तुरंट आ पहुँचा उसके पकड़वाने वाले ने उन्हें ये पता दिया था के जिसको मैं चूमूँ वही है, उसे पकड़कर यतन से ले जाना और वो आया और तुरंट उसके पास जाकर कहा है रबी और उसको बहुत चूमा तब उन्होंने हाथ बढ़ाकर उसे पकड़ लिया उन्हें से जो बास खड़े थे, एक ने तलवार खीच कर महायाजक के दास पर चलाई और उसका कान उड़ा दिया येशू ने उनसे कहा क्या तुम दाकु जानकर मुझे पकड़ने के लिए तलवारे और लाठिया लेकर निकले हो मैं तो हर दिन मंदिर में तुम्हारे साथ रहकर उपदेश दिया करता था और तब तुमने मुझे नपकड़ा परन्तु ये इसलिए हुआ है कि पवित्र शास्त्र की बातें पूरी हो इस पर सब चेले उसे छोड़कर भाग गए और एक जवान अपनी नंगी देह पर चादर ओड़े हुए उसके पीछे हो लिया लोगों ने उसे पकड़ा पर वो चादर छोड़कर नंगा भाग गया तब वे यीशु को महायाजक के पास ले गए और सब महायाजक और पुर्निये और शास्त्री उसके यहां इकठे हुए पत्रस भी दूर ही दूर से उसके पीछे पीछे महायाजक के आंगन के भीतर तक गया और प्यादों के साथ बैठ कर आग तापने लगा महायाजक और सारी महासभा यीशु के मार डालने के लिए उसके विरोध में गवाही की खोज में थे पर ना मिली क्योंकि बहुत तेरे उसके विरोध में जूठी गवाही दे रहे थे पर उनकी गवाही एक सी ना थी तब कितनों ने उठकर उस पर ये जूठी गवाही दी हमने इसे ये कहते सुना है कि मैं इस हाथ के बनाए हुए मंदिर को ढ़ा दूँगा और तीन दिन में दूसरा बनाऊंगा जो हाथ से ना बना हो इस पर भी उनकी गवाही एक सीना निकली तब महायाजक ने बीच में खड़े होकर ये शू से पूछा महायाजक ने उससे फिर पूछा तू कोई उत्तर नहीं देता ये लोग तेरे विरोध में क्या गवाही देते हैं परंतु वो मौन साधे रहा और कुछ उत्तर ना दिया महायाजक ने उससे फिर पूछा क्या तू उस परम धन्य का पुत्र मसी है? यीशू ने कहा हाँ मैं हूँ और तुम मनुष्य के पुत्र को सर्व शक्तिमान की दहिनी और बैठी और आकाश के बादलों के साथ आते देखोगे तब महायाजक ने अपने वस्त्र भार कर कहा अब हमें गवाओं का और क्या प्रियोजन? तुमने ये निंदा सुनी? तुम्हारी क्या राय है? उन सब ने कहा वो वक्र के योगे है! तब तो कोई उस पर थूकने और कोई उसका मूह धापने और उसे घूसे मारने और उसे कहने लगे अविश्यवानी का थे और प्यादों ने उसे लेकर थपड़ मारे जब पत्रस नीचे आंगन में था तो महायाजक की लॉंडियों में से एक वहाँ आई और पत्रस को आग तापते देखकर उस पर टक-टकी लगा कर देखा और कहने लगी तू भी तो उस नासरी ईशु के साथ था वो मुकर गया और कहा मैं नहीं जानता और नहीं समझता के तू क्या कह रही है फिर वो बाहर डेवरी पर गया और मुर्ग ने बांग दी वो लॉन्डी उसे देखकर उनसे जो पास खड़े थे फिर कहने लगी ये उनमें से एक है परंतु वो फिर मुकर गया और थोड़ी देर बाद उन्होंने जो पास खड़े थे फिर पत्रस से कहा निश्चे तू उनमें से एक है क्योंकि तू गलीली भी है तब वो धिकार देने और शपत खाने लगा कि उस मनुष्य को जिसकी तुम चर्चा करती हो मैं नहीं जानता तब तुरंट दूसरी बार मुर्ग ने बांग दी पत्रस को वो बात जो ये शुने उससे कही थी स्मरण आई कि मुर्ग के दो बार बांग देने से पहले तू तीन बार मेरा इंकार करेगा वो इस बात को सोच कर रोने लगा पंद्रवा अध्याए और भोर होते ही तुरंट महायाजकूं, पुर्णियों और शास्त्रियों ने वरंग सारी महासभाने सलाह करके ये शु को बंद्वाया और उसे ले जाकर पीलातुस के हाथ सौप दिया पीलातुस ने उससे पूछा क्या तू यहुद्यों का राजा है उसने उसको उत्तर दिया तू आप ही कह रहा है और महायाजक उस पर बहुत बातों का दोश लगा रहे थे पीलातुस ने उससे फिर पूछा क्या तू उत्तर नहीं देता? देखे दुछ पर कितनी बातों का दोश लगाते हैं येशु ने फिर कुछ उत्तर नहीं दिया यहां तक कि पीलातुस को बड़ा आश्चर्य हुआ वो उस पर्व में किसी एक बंधुए को जिसे वे चाहते थे उनके लिए छोड़ दिया करता था पर अबबा नाम का एक मनुष्य उन वलवाईयों के साथ बंधुआ था जिन्होंने बलवे में हत्त्या की थी भीड उपर जाकर उससे बिनती करने लगी जैसा तू हमारे लिए करता आया है वैसा ही कर पीलातुस ने उनको उत्तर दिया क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए यहुद्यों के राजा को छोड़ दू क्यूंकि वो जानता था कि महायाजकों ने उसे डाह से पकड़वाया था परन्तु महायाजकों ने लोगों को उभारा कि वो परअबभा ही को उनके लिए छोड़ दे ये सुन पीला तुसने उनसे फिर पूछा तुम जिसे यहुद्यों का राजा कहते हो उसको मैं क्या करो वे फिर चिल्लाए उसे एक क्रूस पर चड़ा दे पीला तुसने उनसे कहा क्यों? इसने क्या बुराई की है? परन्तु वे और भी चिल्लाए उसे ग्रूस पर चढ़ा दे तब बीलातुस ने भीड को प्रसंद करने की इच्छा से बरअब्बा को उनके लिए छोड़ दिया और ईशु को कोड़े लगवा कर सौप दिया के ग्रूस पर चढ़ाया जाए और सिपाही उसे किले के भीतर के आंगण में ले गए जो प्रिटोरियूं कहलाता है और सारी पल्टन को बुला लाए और उन्होंने उसे बैंजनी वस्त्र पहनाया और काटों का मुकुट गूंत कर उसके सिर पर रखा और ये कहकर उसे नमस्कार करने लगे यहूदियों के राजा नमस्कार और वे उसके सिर पर सरकंडे मारते और उस पर धूकते और घुटने टेक कर उसे प्रणाम करते रहे जब वे उसका ठठा कर चुके तो उस पर से बैंजनी वस्त्र उतार कर उसी के कपड़े पहनाये और तब उसे कुरूस पर चढ़ाने के लिए बाहर ले गए और सिकंदर और रूफुस का पिता शमौन नाम एक कुरेनी मनुष्य जो गाव से आ रहा था उधर से निकला उन्होंने उसे बेगार में पकड़ा कि उसका कुरूस उठा ले चले और वे उसे कुलगुता नाम जगह पर जिसका अर्थ खोपडी की जगह है लाए और उसे मुर्र मिला हुआ दाखरस देने लगे परंतु उसने नहीं लिया तब उन्होंने उसको कुरूस पर चढ़ाया और उसके कपड़ों पर चिठियां डाल कर कि किसको क्या मिले उन्हें बांट लिया पहर दिन ही चढ़ा था जब उन्होंने उसको कुरूस पर चढ़ाया और उसका दोश पत्र लिखकर उसके उपर लगा दिया गया यहूदियों का राजा और उन्होंने उसके साथ दो डाकू एक उसकी दाहिनी और एक उसकी बाईयोर कुरूस पर चढ़ाए तब धर्म शास्त्र का वो वचन के वो अपराधियों के संग इना गया पूरा हुआ और मार्ग में जाने वाले सिर हिला हिला कर और ये कहकर उसकी निंदा करते थे मंदिर के ढ़ने वाले और तीन दिन में बनाने वाले कुरूस पर से उतर कर अपने आपको बचा ले इसी रीती से महायाजक भी शास्त्रियों समेत आपस में ठट्टे से कहते थे इसने ओरों को बचाया और अपने को नहीं बचा सकता इसरायल का राजा मसी अब कुरूस पर से उतर आए कि हम देख कर विश्वास करें और जो उसके साथ कुरूसों पर चड़ाए गए थे वे भी उसकी निंदा करते थे और दोपहर होने पर सारे देश में अंध्यारा चा गया और तीसरे पहर तक रहा तीसरे पहर यिश्व ने बड़े शब्द से पुकार कर कहा इलोई इलोई लमाश भक्तनी जिसका अर्थ ये है ए मेरे परमेश्वर ए मेरे परमेश्वर तुने मुझे क्यों छोड़ दिया जो पास खड़े थे उनमें से कितनों ने ये सुनकर कहा देखो वो एलिया को पुकारता है और एक ने दोड़ कर स्पंज को सिरके में डुबोया और सरकंडे पर रखकर उसे चुसाया और कहा तहर जाओ देखें कि अलाईया उसे उतारने के लिए आता है कि नहीं तब ये शुने बड़े शब्द से चिला कर प्राण छोड़ दिये और मंदिर का परदा उपर से नीचे तक फटकर दो टुकड़े हो गया जो सूबेदार उसके सामने खड़ा था जब उसने उसे इस प्रकार प्राण छोड़ते हुए देखा तो कहा कई स्त्रियां भी दूर से देख रही थी उनमें मर्यम, मगगलीनी और छोटे याकूब की और योसेस की माता मर्यम और शलोमी थी जब वो गलील में था तो ये उसके पीछे हो लेती थी और उसकी सेवा टहल किया करती थी और और भी बहुत सिस्त्रियां थी जो उसके साथ यरुशलेम में आई थी जब संध्या हो गई तो इसलिए कि तयारी का दिन था जो सब्थ के एक दिन पहले होता है अरिमतिया का रहने वाला यूसुफ आया जो प्रतिष्ठित मंत्री था और स्वयम परमेश्वर के राज्य की बाट जोहता था वो हियाव करके पीलात उसके पास गया और यीशु की लोथ मांगी पीलात उसने आश्चर्य किया कि वो इतने शेख्र मर गया और सूबेदार को बुला कर पूछा क्या उसको मरे हुए देर हुई सो जब सूबेदार के द्वारा हाल जान लिया तो लोथ यूसुफ को दिला दी तब उसने एक पतली चादर मोल ली और लोथ को उतार कर उस चादर में लपेटा और एक कब्र में जो चटान में खुदी गई थी रखा और कब्र के द्वार पर एक पत्थर लुड़का दिया और मर्यम मगदलीनी और योसेश की माता मर्यम देख रही थी कि वो कहां रखा गया है सोलवा अध्याए जब सब्ध का दिन बीट गया तो मर्यम मगदलीनी और याकूब की माता मर्यम और शलोमी ने सुगंधित वस्तुएं मोल ली के जाकर उस पर मलें सब्ताह के पहले दिन बड़ी भोर जब सूरज निकला ही था वे कब्र पर आई वे आपस में कहती थी हमारे लिए कब्र के द्वार पर से पत्थर कौन लुड़काएगा जब उन्होंने आँख उठाई तो देखा के पत्थर लुड़का हुआ है क्यूंकि वो बहुत बड़ा था और कब्र के भीतर जाकर उन्होंने एक जवान को श्वेत वस्त्र पहने हुए दाहिनी और बैठे देखा और बहुत चकित हुई उसने उनसे कहा चकित मत हो तुम येश्यू नासरी को जो क्रूस पर चड़ाया गया था ठोंती हो वो जी उठा है यहा नहीं है देखो यही वो स्थान है जहां उन्होंने उसे रखा था परंतु तुम जाओ और उसके चेलो और पत्रस से कहो कि वो तुम से पहले गलीर को जाएगा जैसा उसने तुम से कहा था तुम वहीं उसे देखो और वे निकल कर कब्र से भाग गई क्योंकि कपकपी और घबराहट उन पर च्छा गई थी और उन्होंने किसी से कुछ न कहा क्योंकि डरती थी सपताह के पहले दिन भोर होते ही वो जी उठकर सबसे पहले मर्यम मगदलीनी को जिसमें से उसने साथ दुष्टात्माई निकाली थी दिखाई दिया उसने जाकर उसके साथियों को जो शोक में डूबे थे और रो रहे थे समाचार दिया और उन्होंने ये सुनकर के वो जीवित है और उसने उसे देखा है प्रतीती न की इसके बाद वो दूसरे रूप में उनसे दो को जब वे गाव की ओर जा रहे थे दिखाई दिया उन्होंने भी जाकर समाचार दिया परन्तु उन्होंने उनकी भी प्रतीती न की पीछे वो उन ग्यारहों को भी जब वे भोजन करने बैठे थे दिखाई दिया और उनके अविश्वास और मन की कठोरता पर उलाहना दिया, क्योंकि जिन्होंने उसके जी उठने के बाद उसे देखा था, उन्होंने उनकी प्रतीती ना की थी, और उसने उनसे कहा, तुम सारे जगत में जाकर सारी सृष्टी के लोगों को सूसमाचार प्रचार करो, जो विश्वास करे और बपतिस्मा ले उसी का उधार होगा, परत जो विश्वास न करेगा, वो दोशी ठहराया जाएगा, और विश्वास करने वालों में ये चिन्ध होंगे, वे मेरे नाम से दुष्टात्माओं को निकालेंगे, नई नई भाशा बोलेंगे, सांपों को उठा लेंगे, और यदि वे नाशक बस्तू भी पी जाएगे, तो भी उनकी कुछ हानी न होगी, वे बिवारों पर हाथ लगे, और वे जगे हो जाएगे, निदान प्रभु येश्व उनसे बातें करने के बाद स्वर्ग पर उठा लिया गया, और परमेश्वर की दाहिनी ओर बैठ गया, और उन्होंने निकल कर हर जगे प्रचार किया, और प्रभु उनके साथ काम करता रहा, और उन चिन्हों के द्वारा जो साथ साथ होते थे, वचन को दिढ़ करता रहा, आमीन.